बागिश्वर के सबसे बड़े जिला अस्पताल को PPP मोड में दिये जाने का विरोध तेज होने लगा है इसका मुख्य कारण जिले में बेहितर स्वास्ते सुविधा उपलब्ध ना होना है और हाल ही में जिले के कांड़ा तहसील में बस्ती फूड पॉईजिनिंग मामले से भी जोड कर देखा जा रहा है वही जिला अस्पताल में दिली से सर्वे के लिए आई एक नेजी कंपनी निरिक्षोन करने पहुंची जहां टीम ने अस्पताल में डॉक्टरों से जानकारिया लेकिन इस दोरान टीम के सदस्यों ने कोई खुलासा नहीं किया और असामा ने अस्पताल का सर्वे की बात कहे कर बचते हुए नजर आए इस दोरान नागलिक मंच के अध्यक्ष पंकच पांडे भी जिला अस्पताल पहुंचे पंकच पांडे ने कहा कि सबसे पहले राज्य की सरकार को जिले के सबसे बड़े अस्पताल में अच्छी स्वास्त सुविधा मोहिया करवानी चाहिए ना कि इस अस्पताल को निजी हाथों में सौपना चाहिए जिसी साब से अभी सर्वे करा रहे हैं ये प्राइवेट अजेंसी से उससे तो यही लगता है कि जो अभी एक बात सामने आई थी कि जिला अस्पताल को पीपी मोड में दिया जा रहा है हाला कि जिसका विधायक जिने खंडन भी किया था लेकिन अब चूंकि वो बात उठीती और अब जो है एक प्राइवेट अजेंसी सर्वे के लिए आई है तो इससे ये जाहिर हो रहा है कि संभावना शुक बुगाहट यही लग रही है कि इसके साथ ही नागरिक मंच के अध्यक्ष ने कहा कि अगर राजुसरकार PPP मोड पर जिला अस्पताल को देने का कदम उठाती है तो नागरिक मंच और इस्थानिय जनता सडकों पर उत्रेगी उतना ही नहीं जरूत पढ़ने पर हाई कोड की मदद भी ली जाएगी पंजाब के स्री टीवी के लिए भागेश्वर से जगदी शुपाध्या की रिपोर्ट जित वागेश्वर क जिता प्रमज के लिए झाल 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 कर्कवान